Hello Everyone, Myself रजनेश्कुमार, I welcome you once again to the YouTube channel, हम Class 10th का जो एक्सराइज 11.4 है, उसके पीछे के एक्जाम्पल्स हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं इस वीडियो में, ठीक है? तो I hope पीछे के आपने सारी वीडियो देख करके सारे प्रॉब्लम्स को अच्छे से समझ लिया होगा, आप लोग घर पे उनको बार-बार प्रैक्टिस करते रहे हैं जिससे के क्या है? आपको अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है कि नहीं क्या? आने वाले कुछ दिनों में आ आपके 11 questions है, examples है, 11.4 से पहले, ठीक है? और इस slide में आपको example 1 and example 3 describe किया जा रहा है, example 2 थोड़ा बड़ा था, तो next slide में बताया जाए ठीक है, तो आप लोग proper sequence में note-book में note कर लेना, ले रहे हैं, चलिए, example 1 क्या है, देखता है, question क्या कह रहे है, समझते धाम से क्या है, में हमारी Pythagoras यूज हो सकती है, उसकी Converse यूज हो सकती है, फिर Area theorem, याद करेंगे इन सब्कोर, ठीक है, Area theorem, Recallet करेंगे, Pythagoras Recallet कर लेंगे, ठीक है, तो Pythagoras theorem कहां लगती है, एक right triangle में, क्या मतलब इसका, hypotenuse का square is equal to perpendicular square plus base square, perpendicular base, 90 degree वाला जो अंगल है, उसके अगल-बग triangle का area divided by दूसरे triangle का area is equal to क्या होगा, उनका जो भी corresponding sides होती है, उसके square के ratio के बारवर, माल लेजेए, पहला triangle ABC, दूसरा है PQR, यह कहा कि नहीं कहा, तो AB पहली side है, उसकी corresponding PQ है, तो AB square upon PQ square, यह आएगा उनके area का ratio, ठीक है, हम को इसे भी corresponding side ले सकते है, ठीक है, तो पूरा statement क the ratio of squares of their corresponding sides, यह दो main theorems का use होगा in questions के अंदर, clear है, चलिए, तो चलते example 1 की हो, हमको, बहुत simple सा example है, एक दिवार है AB, और इस पे 8 meter उचाई पे एक window, खिड़की है, ठीक है, और शायद door lock हो गया है, तो हमको एक CD लगा करके, खिड़की से entry मार नहीं है, तो बहार हमने कहा है CD लगा दी, यह A से C तक CD लग गई, CD जो है ladder, उसकी लंबाई है, 10 meter लिखा है यहाँ पे, और window कितनी उची है, 8 meter, तो 8 meter उची window तक कहुंच लें के लिए, CD कितनी लंबी लगाए गई है, 10 meter, तो CD का जो foot है, तो कुछ दूरी पर रखना पड़ेगा, दिवार से, तो उसका जो base है, ladder का वो, from the base of wall, और wall के base से, यह foot कितनी दूर है, suppose, X meter है, तो बताओ, यह right triangle हो गया, क्योंकि दिवार हमेशा परपेडिकलर होती है, जमीन पे, जो 90 degree हो गया, तो मतलब, यह 8, यह X, यह 10, तो X निकल जाएगा ना मड़े रहा हम से, तो by Pythagoras theorem in triangle ABC we have, hypothesis है, 8, vertical जो height है, यह window की, तो यह 8 हो गया, 8 का square, and BC unknown है, X, X का square, चलिए, 10 का square होता है, 108 का square होता है, 64, X square, ऐसा गया, 64 इतरा के, minus हो जाएगा, X square इसकल तो क्या आएगा, 100 minus 64, 100 minus 64 होता है, 36, तो X square 36 है, X कितना हो गया, square root लग जाएगा, और square root 36 कितना होता है, 6 होता है, 6 होत ladder है, उसका जो foot होगा, वो दिवार के base से 6 meter की दूरी पर होगा, therefore, final statement में जवाब लखेंगे, direct वही नहीं भारेंगे, unit लिखना नहीं भूलेंगे, therefore, distance of the foot of ladder from the base of wall, कितना है, 6 meter हो जाएगा, clear है, so this was our question number 1, बिल्कुल सिंपल था, चलिए, question number 3 देख लेते हैं, इसकी बाद सेकेंड वाला देखेंग, उथुरा लेंदी, हमको दे दिया दो triangle, ABC and DEF, जो कि similar हैं आपस में, और इसके एक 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 और साइट से हमको दे दी, तो, इसमें AB दे दिया 2.2 cm, और DE दे दिया 3.3 cm, और देखो, similar दिया, तो जब कभी भी दो triangle similar होते हों, और उनके areas के बारे बे दिया 2.3 cm, बतले हों, इनका ratio निकालना है, तो हम, क्योंकि triangle पहले से similar है, area theorem लगा सकते हैं, solution क्या हैगा, using area theorem, in these similar triangles, क्या कहते ही area theorem, यदि दो triangle similar होते हैं, तो उनके area के ratio, corresponding sides के square के ratio के बाराब होता है, area में, 2 sides in 2 आएगी, ठीक है, तो देखो, पहला triangle ABC है, तो area of ABC, divided by area of DEF क्योंको निकालना भी है, is called to corresponding side, अब दिया कौन से, AB दिया, तो इस, इस में देखेंगे, sequence में देखेंगे, अगर मैं यहाँ AB लेता हूँ, तो मेरे को निचे DE लेना पड़ेगा, same to same, और DE दोने दे रखाए अपने को, तो इनकी corresponding sides, AB के corresponding हो गया, DE, यहाँ लिग देगे, AB square upon DE square, हम BC square upon EF square भी लिख सकते थे, AC square upon DF square भी लिख सकते थे, ठीक है, तो AB square upon DE square यह हो गया, clear है, चलिए, तो अब क्या, अभी हमने क्या, इसकी value put कर दी, AB और DE की जगे, AB आगया, हमारा 2.2 है, तो इसका square कर दिया, DE आगया, 3.3 है, तो इसका square कर दिया, अब दोनों के में whole square लगा दिया, 2.2 by 3 by 3, कर सकते हैं, इसा, बिल्कुल कर सकते है, तो दोनों में, एक एक के बार decimal हटा दिया, decimal तो यह हो गया, 22 यह हो गया, 33, अब अंदर कट जाएगा, 11 से, 11 2 सा, 11 3 सा, तो 2 by 3 और उपर whole square आगया, 2 by 3 को कितना होता है, 4 by 9, तो therefore क्या आया हमारा area of triangle ABC upon area of triangle DEF is equal to क्या आगया, 4 by 9, या पर इसी को 4 is to 9 भी लिख सकते हैं, clear है, तो यह था हमारा, कौन सा, question number 3, clear है, चलिए, आगे बढ़े, यह हमारा question number second आगया, थोड़ा सा बढ़ा है, मैंने सारा जो रफ़र के एक-एक step यहां लिखा है, ताकि आपको कोई problem नहीं हो, ठीक है direction के बारे में सबको घ्यान होगा, अच्छे से कि हमारा जो map होता है, जो भी हम figures देखते है, कैसा होता है, north, south ऐसे, vertical, उपर north है, नीचे, south है, और इधर east है, और left में क्या होता है, west होता है, ठीक है, map ले देखे तो, यह हमारी 4 दिशा है, और सपोस हम यहां center पे जाए, airport का है, B point पे, airway से, अब यहां से दो aeroplanes एक साथ उडान भरते है, एक तो north की तरफ उड़ जाता है, तो उपर जाना पड़ेगा, इस point से, और एक उड़ जाता है, west की तरफ, एक साथ, समझ में आ गया, तो B airport से, one of the aeroplanes, it flies due north, due मतलब की और, north की और उड़ गया, आप question प जो north की तरफ उड़ा, उसकी speed book में दियो ही है, 1000 km per hour, जो west में उड़ा, उसकी speed दियो ही है, 1200 km per hour, मैंने दोनों की लिख दिये figure में, यहां तक clear, चलिए, अब उड़ गए, अब यह दोनों की दोनों, डेड़ घंटे तक उड़ता रहे, डेड़ घंटा होता है, one and half hour, one and half को मैं 3 by 2 ले सकता हूँ, proper fraction है, mixed fraction को, ठीक है, तो डेड़ घंटा यह उड़ा, डेड़ घंटे उड़ता, तो डेड़ घंटे उड़ने के बाद में यह पहुंच गया, suppose A point पर यह पहुंच गया, C point पे, तो पूछा जा रहे, डेड़ घंटे की उड़ान के बाद में, दोनों के बीच का direct distance क्या है, मतलब A, C क्या है, और हमको पता है, कि जो direction north है, और जो direction west है, इसके बीच में अंगल क्या होता है, 90 degree होता है, चारो main direction के बीच में 90 तो होता है, तो यह right angle बन गया, A, B, C, समझा गया, तो अब मुझे बताओ, हमको यह दूरी निकालने पड़ेगी, A, इसी प्रकार से जो aeroplane B से सी गया, speed पता है, time पता है, same, तो हम मान लेते हैं, उडान शुरू करने के बाद में, दोनों aeroplane के बीच की जो दूरी है, डेड़ घंटे के पच्चा तो सपोस X है, A से लेकर सीथे, देड़ घंटे के बाद की दूरी है, ठीक है, तो let distance between the two aeroplanes, one and a half hours, तो ये three by two हो जाएगा, ठीक है, after take off, उडान भरने के तेड़ घंटे बाद मान लेजिए, उनके बीच की दूरी कितनी है, X kilometer है, और हम को पता है, speed का formula क्या होता है, since speed is equal to distance upon time, तो distance हो जाएगा speed into time, तो D बराबर हो जाएगा speed into time, तो ये distance निकालना हमको, पहले first aeroplane due north, सन्वाग, north तो उड़ान भरने वाला जो पहले, उसने किती दूरी होता है कि, तो दूरी होता है, यहाँ पे figure में AB है न, तो हम लिख देंगे AB is equal to, और दूरी होता है, speed into time, उपर रिकालना हम नहीं है, speed क्या पहले aeroplane की, 1000, और time कितना है, 3 by 2, आर में है, ये kilometer पर आर म है, तो kilometer में आ जाएगा, अच्छा, 2 काटेंगे 1000 से, तो 500 times कटेंगा, और 500, 3 is a 1500, 1500 kilometers, ये clear है, same तरीके से हम दूसरे aeroplane का निकालेंगे, distance traveled by second airplane due west, जो west की तरफ उड़ गया, तो ये दूरी आ जाएगी, देखो अधर BC आ जाएगी, ठीक है, तो BC is equal to क्याएगा, वही speed into time, speed is bar, 1200 km पर आर, और time by 3 by 2, तो 2 कटेगा 600 times, और 600 into 3, ये हो जाएगा, 1800 kilometers, clear है, तो दोनों की दूरियां निकाल लिए, हमने 1500 km उड़ गया, एक 1800 km उड़ गया, तो AB पता चल गया, BC पता लग गया, तो AC निकाल लेंगे, जो X है हमारा, तो using Pythagoras theorem in triangle, ABC, PT मतला Pythagoras theorem, चलिए, hypothesis बताओ, AC, AC square is equal to AB square plus BC square, सब की value भर देंगे, AC को हमने X मान रखा है, तो X square, AB निकाल, हमने ताजा ताजा आजा है, 1500, उसका square plus 1800, उसका square, अभी आपको कम से कम 30 तक square चाहिए, X square ऐसा कसर रिखते जाएंगे, ठीके, चलिए, 15 का पहले अलग जो digit दिख रहे हैं 15, उसका square ब इसे प्लस के बाद 18 का square करेंगे, तो 324 आता है, दो 0 की जगे आ गया, 4 0, समझ में आ गया, ये हो गया हमारा क्या, दोनों का square निकालने के बाद में, अब उनको add कर देंगे, तो 4 0, 4 0, तो 4 ही 0 आने वाला है, इधर तो 4 और 5 को add किया, तो 9 आ गया, फिर अगला digit 2 और 2 को add तो 549 और 4 और 0 आ गया, ये x square आया, तो x क्या आएगा, रूट लग जाएगा, रूट लग जाएगा, अब मुझे बताओ, ये जो 2 0 और 2 0 है ना, ये 4 0, इसको मैं अलग करके लिख सकता हूँ 10,000, और 10,000 मतलब हो गया, 100 into 100, समझ में आ गया, तो 4 0 हटा करके मैंने कर दिय तो 549 तो 549 के factors निकाल लेते हैं, ऊपर चलते हैं देख रहे हैं 549, चली, अब 2 से तो जाएगा नहीं है, और नमबर है, तो हम क्या 3 से चेक कर लेंगे, 3 से कैसे चेक करेंगे, इन सब का digits का सम 3 के 12 में आता है कि नहीं आता देखते हैं, तो 5 4 9, और 9 9 18, 3 के 12 में आता है न प्राइम नमबर है, तो 61 बंजा 61, clear है, तो क्या factors निकले, 549 के 3 2 3 2 61, चली, देख दिया देखो इदर, 3 2 3 2 61, ऐसा हम को इसलिए करना है, ताकि जो कुछ हो सके रूट के बाहर निकालना चाहिए, तो निकालने, अब देखो जोड़ा किस-किस का बन रहा है, पेर से बाहर 100 दो बार है, एक बार आ गया, रूट में सिर्फ असा रह गया, 61, अचाहा, 100 इंटू 3, 300 हो गया, रूट में आ गया, 61, हम चाहिए तो यहां पे भी छोड़ सकते है, किलोमेटर में लेकिन, इससे exact पाता निचलेगा, कितना है, तो डेसिमल में निकालने लेंगे, तो 300 ऐसे के लिए 2-0 लगा लगे, तो 2-0, 2-0, 2-0, 3 pairs of zeros लगा लगा लगे, ठीक है, ताकि 3 digits मांसर आ जाएगा, चलिए, 7-7 सा 49, कितना बच गया, इधर 11 में से 9 गया, तो 2 बचेगा, 5 में से 4 गया, तो 1 बचेगा, उपर से पूरा पेर का पेर उतार लेंगे, तो 12 और 00, 12 हो गया तो यह देखो, हमने 7 का स्क्यार बोला तो यहां आजाएगा, 7, जैसे हमने point के आगे का उतार लिया, तो यहां लग जाएगा point, समझ में आ गया, 12 हो आ गया, point लगा दिया, 7 लिख दिया, आगे चलते है, अब 7 और 7 को add करना है, add करने से 14 आएगा है, अब यहां पे हमको ए 148 को 8 से इंटू करेंगे न, तो इत विल भी 1184, तो 7 जासे थोड़ा जादा कम रहेगा, 9 जादा हो जाएगा, 8 जाजा जाएगा, इसको subtract करेंगे, तो यहां आएगा 16, 16 आ गया, तो यहां हमने क्या repeat किया था, 8 से किया था, यहां पे 8 आ जाएगा, decimal के बाद में, फिर 156 है, अब मैं अगर 1 भी लगाता हूं, तो 156 11 जा, 156 1 आ जाएगा, टूजा करते ही, 3000 सुपर चला जाएगा, तो यहां 1 आ जाएगा, तो 1561 इसमें से subtract करेंगे, तो हमको आएगा यहां 39 आ जाएगा, ठीक है कि नहीं, इधर से 10 में से 1 गया तो 9, और 9 में से 3 गया तो 6, और 5 में से 5 चला जाएगा, ठीक है, 39 आ गया, यहां मने 1 रिपीट किया था, 11 जा किया था, तो यहां 1 लगा देंगे, अब यह 2 0 और उतार रहेंगे, लास्ट जोड़ा, 39 किया तो 39 00 हो गया, अब इनको ऐड करेंगे, 1562 हो जाएगा, तो 1562 हो गया, ठीक है, अब 1562 के पाड़ीज का हो गया, तो 1 जा अगर जाता होता है, तो 0 जा लिखना पड़ेगा, 1562, 0 इनको 0 तो 0 आ जाएगा, 0 से प्रेट किया, तो 39 00 ही पचेगा, तो लास्ट पे 0 आया, तो फाइनल हमारा 3 डिजिट में अंसर किया है, 7.810, रूट 61, 7.810 लिख दिया हमने, पूर अ 2-0 होते हैं, तो इस 7.81.0 हो जाएगा, समझ में आ गया, यह 2-0 को 100 मान के इसके साथ इंटू कर देना, तो छोटा हो गया, अब यह 7.81 है, इसको 3 से इंटू करना है, 3 बन जा, 3, 3, 8 जा, 24, 4, कहरी लग गया, 2, और 3, 7 जा, 21, 21 में 2 जोड़ा, तो 23 आ गया, तो हमारा फ समझ में आ गया, तो अच्छे से ध्यान से समझेंगे, इसको नोट करेंगे, ठीक है, तो 1 question और 3 पहले discuss किये, यह हो गया, question number 2, now let us move on to question number 4, 4 और 5 दो नहीं है, ठीक है, simple area theorem का application है, बहुत easy है, ऐसे question है कि एक दो दो number में आते हैं, आपके exam में, तो देखते हैं क्या ही, हमको 2 triangle similar दे दिए, बहुत ज़रूरी चीज़ है, similar दिए हो triangle और area के ratio की बात हो रही हो, या ratio निकालना हो, तो मतलब area theorem का user, ठीक है, और कहीन का area दिया भी दिया होगा आपको, तो ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरती नहीं है, जहां कहीं पर area का involvement है, area की बारे बात हो रही है, तो area theorem लगेगी, clear है, चली, जो triangle similar है, तो मेरे theorem लगा सकते है, triangle ABC का area 36 cm2, triangle PQR का area 49 cm2, समझ्या गया, तो हमको पूछा है, क्या निकालना ह sites, corresponding sites का ratio निकालना है, corresponding side कोई सी भी ले सकते है, चली, मैं triangle ABC में AB ले लूँ, तो इसके corresponding क्या हो जाएगी, PQ, AB upon PQ निकालना अपनों को सब्सक्राइब, हम कोई से भी ले सकते हैं, कोई फरक ने पड़ेगा, BC upon QR भी ले सकते हैं, AC upon PR भी ले सकते हैं, तो खिलाल हम पहली पहली ले लिया, यहां तक लियर है, चलिए, तो सिधा हमारा similar ही है, तो using area theorem for similar triangles, क्या कहती है area theorem, यदि दो triangle similar हो उनके area का ratio, area of पहला triangle upon area of दुछरा triangle is called to corresponding side का square का ratio, तो यह दोनों का area ओपर हम ने ऐसे लिख दिया, और corresponding side AB square upon PQ square देखोई दे, AB तो इसकी corresponding PQ, और AB PQ का square में लिख ले दोनों में, अच्छा हम यह दोनों के उपर square है, तो ब्रैकेट में बंद करके, अकेला लगा सकते है, स्क्वार सिंगल, दोनों को whole square लगा सकते हैं, और इन दोनों का area हमको given है, area of triangle ABC 36 है, PQR का area है 49, अब यहां से square हटा देगे, तो इस तरह आखे root लग जाएगा, तो AB upon PQ किया हो जाएगा, square root of यह, square root of 36 by 49, और 36 by 49 का square कितना होता है, 6 by 7, यह 6 is to 7 भी ले सकते हैं, या ऐसे ले सकते हैं, तो यह आगे हमारा required ratio, clear है, चलिए, अगला भी ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है, हमको triangle ABC और triangle PQR similar दिया है, उसी तरीके से, इस बार दोनों triangle का area भी दे रखा, ABC का तो 16 cm2 है, और PQR triangle का area 9 cm2 है, और इस बार इन दोनों की corresponding size का ratio नहीं पूछा है, एक की दे दी, दूसरे की पूछी है, AB दे दी, इनों ने दे होई, AB दे दी, तो पूछा है कि PQ कितना होगा, सज में आगया, वही करना है जो उपर किया था हमने, using area theorem for similar triangles, क्या हो जाएगा, area ABC upon area PQR, पहला पूछा, इसकल टू, पहले वाले की side का square, पहले वाले की side का square, पहले 2.1 का square upon, नीचे वाला नहीं पता, PQ का square, अब मैं दोनों को bracket में whole square लगा सकता हूं, दोनों के उपर है, तो 2.1 upon PQ का whole square आ गया, और square आ गया, और इनका area जो हमको पता हो लिख देंगे, उपर आले का area ABC का 16 है, दे रखा इदर, और नीचे वाले का 9 है, तो 16 by 9, और इदर 2.1 by PQ का whole square, अब क्या करेंगे, square हट आएंगे, तो इदर root लगेगा, तो root में 16 by 9 आ गया, और इस square हट गया, और इस square हट गया, तो 2.1 by PQ, अच्छा, इनका जब solution निकालेंगे, तो 16 का square root होता है, 4 और 9 का होता है, 3, 4, 4 जा 16 और 3 जा 9, तो 4 by 3 आ गया, और यहा 2.1 upon PQ, 3 into हो जाएगा, 2.1 के साथ, 3 into हो गया 2.1 के साथ, और 4 इदर denominator में नीचे आ जाएगा, आगया, उपर आले को इंटो कर लो, 21, 3 जा 63 होता है, और 11 point लगेगा, तो 3 के बाद इदर point लग गया, ठीक है, आगे मैं 0 लगा सकता हूँ, कोई फरक नहीं पड़े काट, यह 6.3 आया लगा देंगे, 4 का टेबल 23 में बोलेगे, तो 4 फाइवजा 20 जाएगा, 5 जा, 23 बच गया, पर 3 अगले वाले 0 के पीछे लगा देंगे, तो 30 हो गया, 4 7 जा 28, तो 30 बेसे 28 गया, तो कितना बच गया, 2 बच गया, और आगे एक और 0 लगा, तो 20 हो जाएगा, तो 4 5 जा 20, समझ अगे, तो 5 जाएगे, तो 5 के आगे का डिजिट देंगे, अगर 5 के आगे का डिजिट बड़ा वाला हो, बड़ा वाला मतलब 5, 6, 7, 8, 9, इनमें से कुछ होता है, तो हटा करके यह एक बढ़ जाएगा, ठीक है, और अगर आगे के डिजिट छोटा होता है, 0, 1, 2, 3, 4, तो हटा देना है, इसको बढ़ाएगे नहीं, तो फिलाल देखो, 5 तक रखना है अपने को, एक डिर तक रखना है, तो इसके आगे देखो, यह बढ़ा है ना, 5, 6, 7, 8, 9, इनमें से कुछ भी होगा, तो यह बढ़ा देंगे, और पीछे वाले को एक बढ़ा देंगे, तो 1 1.6 cm approximately, ठीक है, जब भी decimals involved होते हैं, round off करते हैं, तो अप्रोक्स पका लिखना है, clear है, तो यह था हमारा question number 5, चलिए, आगे चले, यह हमारा question number 6 है, examples में, बढ़िया question है, थोड़ा द्यान से समझेगे, हमको एक triangle ABC दिया, याद रखेंगे, area theorem similar triangles में लगती है, अभी तक जो triangles दिये थे, हमको similar दे रखेंगे थे, अब यहाँ पर triangle ABC है, समझ में आ गया, okay, फिर क्या लिखा है, DE एक line segment है, जो BC के parallel है, दिग DE parallel to BC, उसके बाद AD by DB ये ratio दे दिया, 1 is to 2 मैंने जो figure में दिखा रहा है, ये, अगर AD 1 है, तो ये कितना है, 2 है, तो 1 is to 2 इसका ratio दे दिया, clear है, क्या निकालना है, अब अगर ये देखो parallel हो गया न, DE, तो मतलब उपर वाला तो छोटा rectangle हो गया, नीचे वाला हिसा देखो, ये और ये parallel हो गया, तो trapezium हो गया न, क्या होता है trapezium, एक ऐसा quadrilateral जिसमें 2 sides आपने सामने की parallel हो गया, कोई भी एक जुड़ा, तो ये क्या चाहिए इसको, area of trapezium BDEC, मतलब नीचे वाला जो trapezium बन गया, उसका area upon उपर वाले का area, समझ में आ गया, तो area of ये नीचे trapezium B C, D, E, C, ये upon area of उपराल triangle AD, इनका ratio चीए, इसका उपर इसका नीचे लगना है, चलिए, देखते हैं, area की बात हो रही है, ratio की बात हो रही है, तो area theorem के बिना नहीं निकल पाएगा, चलिए, अब area theorem लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, triangles में लगती है, और या फिलाल हमक help के लिए हमको ये देखो, parallel दिया वाने D, तो बहुत असान है, तो हमको सिर्फ दो-दो angle match कर देना, तो angle ये तो common हो गया, दोनों में देखो, चोटे triangle में भी है, बड़े में भी है, और angle 1 बराबर angle 2 कर सकते है, corresponding angles, तो A similarity से triangle ADE और triangle ABC similar हो जाएंगे, तो पहला काम ही करना है सॉलुउचन पर आजाते है, जब यहाँ पर find करना है, कुछ खोजना है, तो यहाँ solution लिखेंगे, जब यहाँ पर prove करना है, to prove, तो यहाँ पर proof लिखेंगे, इस चीज़ का हमेशा ध्याना रखेंगे, ठीक हाद कि नहीं, corresponding angles का pair हो गया, and angle-angle है, दोनों में ही है, common हो गया, तो दो-दो angle match होने का मतलब है, by AA similarity criterion, triangle ADE similar हो गया, triangle ABC के similar हो गया, जी, अब क्या, अब area theorem लगा सकते हैं, इसलिए वालों में similar दिया था पहले से, या नहीं दिया था, तो सबसे पहले काम similar करना पड़ा, हमेशा ध्यान रखना है, चलिए, area theorem लगा है, क्या कहते ही area theorem, कि जो दो triangle similar हो जाते हैं, उनका area का ratio, तो देखो, मैंने उपर लिख दिया ADE, नीचे लिख दिया ABC, इनका area, area का ratio क्या होता है, corresponding sides का square का सम, हमको corresponding sides कोई सी भी ले सकते हैं, लेनी वो है, जिनके बारे में बात की गई, ADE, DB के बारे में बात की गई है, और ADE, DB इस तरफ के हैं, ये corresponding sides लेनी है, चलिए, तो उपर ले triangle में हम ले लेते हैं, AD, AD लिख दिया, तो अगर इसमें AD लिया, तो नीचे AB ही लेना पड़ेगा, समझ में आगया corresponding, तो हमने लिख दिया AD स्क्वाइर पॉन, AB स्क्वाइर है, होल स्क्वाइर लगा देंगे, AD अपॉन AB का होल स्क्वाइर है, अब मुझे बताओ, AD अपॉन DB पता है, AD अपॉन AB तो नहीं पता, तो एक काम करते है, AD को छोड़ देता है, AB को ठोड़ लेते है, AB देखो क्या AB, A से लेकर के B तक, तो A से लेकर के B तक की ज़ो डूरी इसको लेसकता है, अगर AD प्लस DB, नीचे वाले को, AB को, तो मैंने AB को नीचे लीख दिया, बागे सब स्ब्लस DB, अब इनकी values भर लेते हैं, अगर AD 1 है, अगर AD क्या है, 1 है, तो मैंने AD की जगे लिख दिया 1, तो AD plus DB कितना है, देखो, AD plus DB, 1 plus 2, 1 plus 2 समझ में आ गया, तो उपर तो आ गया 1, और नीचे 1 plus 2, 3 होता है, और 1 by 3 का all square करेंगे, तो 1 का square तो 1, और 3 का square होता है, 9, तो यह आगे 1 by 9, clear है क्या, तो finally हम कहां पहुचे, right side में आ जाएंगे, दोनों triangles ADE और ABC जो है, छोटा और बड़ा, उसके area का ratio आगे 1 by 9 आ गया, यहाँ तो clear है, अचा अब किसी चीज का ratio दिया जाता है, तो उसकी values को XX लगा के मान सकते हैं, तो मान लेते हैं, area of triangle ADE 1X है, और area of triangle ABC कितना है, 9X है, दोनों के साथ X लगा सकते हैं, तो let area of triangle ADE उपर आगा 1X और नीचे आगा ABC 9X, अब मुझे बताना, पूरा triangle का area 9X, उपर छुटकू triangle का area 1X, तो नीचे वाले का कौन बताएगा, 9X में से 1X घटा दो, तो नीचे का area आजाएगा 8X, यही किया है यहाँ पे, area हमको BDEC निकालना है, जो trapezium है, कैसी निकलेगा, area ABC, full, बड़े वाला, minus area AD, उपर वाला, बड़े वाले का area 9X है, यह रहा, की trapezium के area, clear है, सब के area आगए, अब हमको जो चीओ निकल लो, फूसरा area of trapezium BDEC, area of trapezium BDEC, divided by area AD, area AD, BDEC का भी निकाला 8X, और AD का हमने देखो, X मान रखा, 1X to 1X, काटा पीटा, 8 by 1 आया, इसको हम लिख देंगे, 8 is to 1, यह हमारा final result आ गया, जो ratio को चीए था, वो क्या आ के लिए, अच्छे से समझ के note करेंगे, चलिए, next question पर चलते हैं, और probably इस वीडियो का शायद last question भी हो सकता है, ज्यादा लंबा ना हो जाए वीडियो, यह तो चक्कर आ सकते हैं समझने में, ओके, 7th question, क्या दिया है, देखते हैं, हमको triangle A, B, C दिया है, बच्चो इस question में थोड़ी सी language of mistake आपकी text book में, तो मैं correct कर दूँगा, जब मैं समझा रहा हूँ, तो एक बार test book को खोल करके, वहाँ पे भी correction कर लेंगे, ठेक है ना, क्या book कहना चारी है, क्या निकाल रहे है, कुछ भी कर रहे हैं वो लोग, चली, हमको दे दिया triangle A, B, C, लिग दिया triangle A, B, C, बीच में एक line segment PQ parallel है, A, C, K, लिग दिया PQ parallel A, C, और हमको BP by BA का ratio दे दिया, देखो, यहाँ नीचे से चलो करना है, BP, चोटा, अपॉन BA, पूरा, यह है 1 by root 2, समझ में आ गया, BP upon BA, यह है 1 by root 2, clear है, तो पूछना क्या च यह पूछना चाहरा है, यह क्या है, प्रूव करवाना चाहरा है, कि यह जो प्रूव करो, PQ ने इस पूरे बड़े triangle के, जो दो टुकडे किये हैं, इन दोनों का area बराबर है, अर्थात, इस triangle का area और इस trapezeum का area बराबर है, यह लाना है, समया गया, तो देखो, क्या PQ divides triangle ABC, समया गया, PQ triangle ABC को divide कर रहा है, into two parts of equal area, समया गया, बराबर क्षेतरपल के दो हिस्सों में, बुक क्या है, कह रही है, कि prove that PQ divides triangle ABC in the same ratio, same ratio का क्या मतलब है, equal areas में बोलेंगे, same ratio में नहीं बोलेंगे, ठीक है कि नहीं क्या, triangle का ratio नहीं होता है, area का ratio होता है, तो दोनों ह जो का area बराबर ही साबित करना है, तो इसका area बराबर ही सालाना है, ठीक है, चलो, फिर area की बात हो रही है, और हमको कहीं पर भी कुछ भी similar नहीं दिया, तो सबसे पहला काम, ये छोटा triangle और बड़ा triangle, इनगाया नहीं पहले में, छोटे कालेंगर, नीचे से start करेंगे, BPQ औ B, A, C, system सम्झ में आ गया, तो देखेंगे, in triangle, B, P, Q, and triangle, B, A, C, सम्झ में आ गया, ये common वाल से start कहा, B, P, Q, B, A, C, चलिए, angle B, angle B, common हो गया, clear है, and angle 1 जो है, छोटे वाले में, और angle 2, बड़े वाले में, ये corresponding angles हो गया, बराबर, क्योंकि ये दोनों lines कहा है, parallel है, P, Q, and A, B, sorry, ठीक है, तो angle 1 is equal to angle 2, corresponding angles between parallel, P, Q, and A, C, enhanced by A, assimilatic criterion, दोदो अंगल match हो गए, तो triangle B, P, Q, and triangle B, A, C हो गए, similar, similar हो गए, तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम लगा सकते हैं, area theorem, ठीक है, चलिए, क्या कहते area theorem, इस छोटे triangle का area, upon बड़े triangle का area, is equal to corresponding sides का square का ratio, clear है, चलिए, तो देख बात हो रही है, इस तरफ की यह वाली, जो भी इधर की sides है, तो BP ले ले लेंगे, और BA ले लेंगे, तो देखो इधर, इसमें ले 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 हमने BP, शुरू की दोनो, BP का square, इधर BA, BA का square, और BP upon BA का whole square लगा सकते है, BP by BA पता है, देखो यह रा, ऊपर दिवा है, तो क्या हम इस रूट टू, पेर बन जाएगा, हट जाएगा, अब क्या करना है, इन दोनों में से छोटा वाला हिस्सा निचे ले आओ, तो देखो BP की और BP का area और BC, चोटा BP का area और BC, चोटा BP का area और BC, इसको निचे ले आएंगे, तो by invert and उल्टा कर सकते है, तो area BC उपर आ गया, BP की नि की छोटा पूरा, तो मुझे दोनों छोटे हिस्सा चाहिए, और दोनों छोटे हिस्से करने का क्या तरीक है, तो मुझे इसका area और BC उपर का ट्रेपेज़े में, इसका ratio बन चाहिए, ठीक है, तो हमने invertendo लगा दिया, छोटा ओला निचे ले, अब करेंगे, सब्ट्रेक्ट 1 from both side, तो देखेंगे क्या फरक पड़ता है, तो देखेंगे left side में area BAC upon area BPQ, इस में से एक घटा दिया, और इधर 2 by 1 में से एक घटा दिया, तो 2 by 1 तो 2 ही होता है, और 2 में से 1 गया, तो 1 बचेगा, तो इधर तो 1 आगया, अब इधर देखने है, L से मिलेंगे area BPQ, ऐसा कैसा ठीक है, तो area BPQ, area BPQ ये common है, मतलब ये 1 तो इधर इंटो हो जाएगा, ये इधर इंटो हो जाएगा, तो ये इधर इंटो हो जाएगा, अब area BAC में से area BPQ घटा हो, देखो, area BAC full, इस में से area BPQ छोटा, तो क्या बचेगा, area of trapezium APQC, area of trapezium APQC, समझ में आ गया, तो APQC का area trapezium का triangle BPQ जो कोने में, इसका area का ratio 1 आया, तो ये मैं इधर ला सकता हो कि नहीं, area APQC किसके बरावर हुआ, area BPQ, ये ही तो लाना था, इसका area और इसका area क्या आएगा, बरावर आएगा, पीक्यू जो है, इस बड़े triangle ABC को दो equal areas वाले triangles में divide कर रही है, clear है, तो ये था question number 7, आज के video का आखरी question, ठीक है, अब इसके बाद हमारे रहा गए, 8, 9, 10, 9, 11, only 4 questions are remaining, so we will discuss the remaining 4 questions in the coming video, that is the next video, hope, आप सब को च्छे से समझ में आ गया होगा, वीडियो को पूरा देखेंगे आखर तक, नहीं समझ में आए, बार बार देखेंगे, और properly समझने के बाद में ही note करेंगे, और समय समय पर 2-4 दिन से इनको क्या, रख लोडूक में एक बार practice भी करते रहेंगे, ठीक है, ताकि आप इनको बिना गलती के कर पाएं, clear है, okay, thank you for watching.